हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर लोकेश और इस वीडियो में हम lovastatin दवा के बारे में डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि इस दवा का उपयोग किन कंडीशन में किया जाता है और इसके क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। और यह भी जानेंगे अगर आप lovastatin दवा को लेते हैं तो आपको क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। lovastatin का उपयोग हाई cholesterol के लेवल को कम करने के लिए किया जाता है। lovastatin दवा स्टेटिन ड्रग क्लास की दवा है जिसको HMG-CoA reductase inhibitors के नाम से भी जाना जाता है। हमारे शरीर को cholesterol को बनाने के लिए एक एंजाइम की जरूरत पड़ती है जिसको HMG-CoA reductase कहते हैं और यह lovastatin दवा इस एंजाइम को ब्लॉक कर देती है जिसकी वजह से हमारा शरीर cholesterol नहीं बना पाता है। lovastatin का उपयोग cholesterol और ट्राइग्लिसराइड्स के स्तर को कम करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग स्ट्रोक, हार्ट अटैक और एंजाइना के रिस्क को कम करने के लिए भी किया जाता है। lovastatin दवा बेहतर तरीके से काम तब करती है जब आप इस दवा के साथ साथ डाइट और lifestyle में बदलाव करते हैं। इस दवा को लेते समय आपको low fat diet और लो cholesterol diet लेनी चाहिए और excercise भी करनी चाहिए। अगर आपका वेट ज़्यादा है तो आपको वेट कम करने पर भी ध्यान देना चाहिए और स्मोकिंग व अल्कोहल के सेवन से बचना चाहिए। lovastatin टैबलेट की फॉर्म में अवेलेबल है और यह ten M G, twenty M G, forty M G और सिक्सटी एम जी की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। अब हम डिस्कस करेंगे अगर आप lovastatin दवा को लेते हैं तो आपको क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। अगर आपको कोई kidney disease, liver disorder, alcohol abuse की हिस्ट्री या मसल में प्रॉब्लम है तो आपको इसके बारे में अपने डॉक्टर को बताना चाहिए क्योंकि इस दवा की वजह से यह समस्याएं और भी गंभीर हो सकती हैं। अगर आपको लो ब्लड प्रेशर की समस्या, हार्मोनल प्रॉब्लम, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस या डायबिटीज है तो आपको इसके बारे में अपने डॉक्टर को बताना चाहिए क्योंकि यह दवा इन कंडीशन में बहुत ही सावधानी से दी जाती है। अब हम डिस्कस करेंगे क्या गर्भवती महिलाएं जो महिलाएं स्तनपान करा रही हैं वो lovastatin का सेवन कर सकती हैं नहीं। lovastatin को गर्भवती महिलाओं को नहीं लेना चाहिए क्योंकि यह प्रेगनेंसी कैटेगरी एक्स की दवा है और प्रेगनेंसी कैटेगरी एक्स की दवा डेवलपिंग फीटस को नुकसान पहुंचाती है, इसके स्ट्रॉन्ग एविडेंस हैं। और जो महिलाएं स्तनपान करा रही हैं उन्हें भी इस दवा को नहीं लेना चाहिए क्योंकि यह दवा माँ के दूध के जरिए बच्चे तक पहुंच सकती है और बच्चे में सीरियस साइड इफेक्ट पैदा कर सकती है। अब हम lovastatin की वजह से क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं इसके बारे में डिस्कस करेंगे। lovastatin के सबसे कॉमन साइड इफेक्ट्स में मसल पेन हो सकता है, हेडेक व दस्त हो सकते हैं, पेट दर्द व चक्कर आ सकते हैं, कॉन्स्टिपेशन व कमजोरी महसूस हो सकती है। अब हम lovastatin के लेस कॉमन साइड इफेक्ट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। हेयर लॉस हो सकता है, मुंह सूख सकता है, पैरों में दर्द हो सकता है, नींद न आने की समस्या हो सकती है, नोजिया व वोमिटिंग हो सकती है, मेमोरी लॉस व कंफ्यूजन भी हो सकता है। lovastatin के सीरियस साइड इफेक्ट्स में लीवर डैमेज हो सकता है व रेब्डोमालिसिस हो सकता है जो कि बहुत ही रेयर है। अगर आपको लीवर डैमेज के सिम्टम्स होते हैं जैसे त्वचा व आंखों में पीलापन होना, भूख कम लगना आदि, तो आपको तुरंत ही अपने डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। रेब्डोमालिसिस एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन है जिसमें मसल बुरी तरह डैमेज हो जाती है और मसल में बहुत तेज दर्द होता है और रेब्डोमालिसिस की वजह से किडनी व लीवर भी डैमेज हो सकते हैं। अगर आपको मसल में बहुत तेज दर्द होता है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम lovastatin के इंटरेक्शंस के बारे में डिस्कस करेंगे। कुछ दवाएं lovastatin के साथ इंटरेक्ट कर सकती हैं जिसकी वजह से दवा की प्रभावशीलता कम या अधिक हो सकती है या सीरियस साइड इफेक्ट होने का जोखिम अधिक हो जाता है। अगर आप निम्न दवाओं में से कोई भी दवा का सेवन करते हैं तो आपको अपने चिकित्सक को इसके बारे में सूचित करना चाहिए, जैसे इम्यूनोसप्रेसिव दवाएं जो कि ऑर्गन ट्रांसप्लांट के बाद ऑर्गन रिजेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए दी जाती हैं, जैसे cyclosporine, sirolimus, tacrolimus. Macrolide antibiotics जैसे एरिथ्रोमाइसिन, क्लेरिथ्रोमाइसिन, टेलिथ्रोमाइसिन। अन्य cholesterol को कम करने की दवाएं जैसे सिमवास्टेटिन, प्रावास्टेटिन, एटोरवास्टेटिन आदि। कॉर्टिकोस्टेरॉइड दवाएं जैसे प्रेडनिसोलोन, बीटामेथासोन, डेक्सामेथासोन आदि। कॉर्टिकोस्टेरॉइड दवाइयां lovastatin की इफेक्टिवनेस को कम करती हैं, इसलिए कॉर्टिकोस्टेरॉइड दवाइयों का lovastatin के साथ सेवन नहीं करना चाहिए। एंटीफंगल दवाइयां जैसे इट्राकोनाजोल, फ्लूकोनाजोल, कैटाकोनाजोल आदि और जेमफाइब्रोजिल और फेनोफाइब्रेट दवाइयां भी lovastatin के साथ इंटरेक्ट कर सकती हैं, जिसकी वजह से रैब्डोमायोलिसिस होने का रिस्क अधिक हो जाता है। स्पाइरोनोलैक्टोन जो कि एक डाययूरेटिक दवा है, वारफरिन जो कि एक एंटीकोगुलेंट दवा है, कोल्चिसिन जो गाउट के इलाज में प्रयोग की जाती है। कोल्चिसिन को lovastatin के साथ लेने से lovastatin की टॉक्सिसिटी बढ़ जाती है, इसलिए कोल्चिसिन को भी lovastatin के साथ नहीं लेना चाहिए। एंटी रेट्रोवायरल दवाइयाँ। एंटी रेट्रोवायरल दवाइयाँ एचआईवी और एड्स के इलाज में प्रयोग की जाती हैं। अगर आप ऐसी कोई भी दवा ले रहे हैं जो एचआईवी, एड्स या हेपेटाइटिस सी के इलाज में प्रयोग की जाती है तो आपको इसके बारे में अपने डॉक्टर को सूचित करना चाहिए, क्योंकि ये दवाइयाँ भी lovastatin के साथ इंटरेक्ट कर सकती हैं। बार्बिट्रेट्स दवाइयाँ जैसे फेनोबार्बिटल, पेंटोबार्बिटल आदि। इन दवाओं को lovastatin के साथ लेने से lovastatin की इफेक्टिवनेस कम हो जाती है, इसलिए इन दवाओं का lovastatin के साथ सेवन नहीं करना चाहिए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।